गणेशोत्सव के बाद अब सभी की नजरें नवरात्रोत्सव की ओर लग जाती है। शहरवासियों के लिए श्रद्धा स्थान है कोराड़ी की महालक्ष्मी जगदम्बा संस्थान और यहाँ भी नवरात्र उत्सव की तैयारियां जोरों पर शुरू कर दी गई है। इस बार नवरात्र उत्सव में यहाँ पर 5000 अखंड ज्योति मंदिर में प्रज्वलित की जाएगी और कोराड़ी की श्री महालक्ष्मी जगदम्बा का नवरात्र उत्सव संपूर्ण मध्य भारत में प्रसिद्ध उत्सव है। महाराष्ट्र सहित यहाँ मध्य प्रदेश, उड़ीसा, गुजरात, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ से भारी संख्या में भक्तगण आते हैं। कोराड़ी की यात्रा में ऐतिहासिक भीड़ भी देखी जाती है। कोराड़ी देवी मंदिर के जीर्णोद्धार के कारण इस परिसर का सुशोभनीय स्वरूप प्राप्त हुआ है और शाम के समय बिजली के रंग बिरंगी लाइटों की रोशनी में कोराड़ी देवस्थान अत्यंत सुंदर दिखाई देता है। नवरात्रोत्सव के समय अखंड मनोकामना ज्योति के प्रकाश से संपूर्ण संस्थान जो है जगमगा जाता है और गत चार सालों से इस उपक्रम में शामिल होने वाले ज्योति धारकों की संख्या भी बढ़ रही है। करीब इस बार 5000 ज्योति निरंतर श्री महालक्ष्मी जगदम्बा संस्थान भवन में ज्योत प्रज्वलित की जाएगी। तो आप भी अगर नवरात्र उत्सव में कहीं जाना चाहते हो, मंदिर जाना चाहते हो देवी के, तो आप कोराड़ी के जगदम्बा माता के दर्शन के लिए निश्चित ही आ सकते हैं। और ऐसे ही जो रील देखने के लिए आप बीसीएन के इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करो और ऐसी ही जानकारी हासिल करें।